Elvis यादव ने ईशा के बाद अब शेहनास के साथ रील बनाई है और ये रील इतनी कमाल की है कि लोग अब इस बात को manifest कर रहे हैं कि भई अब शेहनास के साथ हम तो दिवाने पार्ट टू आना ही चाहिए शेहनास के साथ उसका जो यूट्यूब के लिए शो है वो तो Elvis ने किया ही लेकिन अब ये जो रील सामने आई है अगर उसकी कमेंट्स आप पड़े तो लोग अब ये चाह रही है कि जो हम तो दिवाने को success मिली है उसको आगे ले जाते हुए उसका पार्ट टू बनना जरूरी है और पार्ट टू में कोई और नहीं बलकि या तो शेहनास होनी चाहिए या फिर ईशा गुपता तो आपको क्या लगता है कि वाकई में अगर इसका पार्ट टू आता है तो हमने ईशा के साथ भी chemistry देखी Elvish की और शेहनास के साथ भी हम ये chemistry देख रहे हैं तो आपको क्या लगता है कि जो अगर इसका पार्ट टू आता है क्योंकि जो उमंग festival में ये लोग सब गए थे वहाँ पर इस बात को अनौस किया गया था कि इसका पार्ट टू जल्दी आ सकता है तो अगर इसका पार्ट टू आता है तो फिर उसमें आप किसे देखना चाहेंगे ईशा को या फिर शेहनास को या फिर उर्वशी को लेकिन शेहनास के साथ ये रील में जो दोनों की chemistry नजर आ रही है वो लाजवाब है क्योंकि ये दोनों मतलब एक अलग तरीके का romance जो है करते वे नजर आ रही है मुझे बहुत ही अच्छा लगा बहुत ही simple सा setup है कुछ भी नहीं सिर्फ expression से ये दोनों चीजों को जो है convey कर रहे है तो अगर आप comment पड़े तो आपन लोग कह रहे हैं कि भई अब तो वाकई में एक गाना जो है बनता ही है तो आपको क्या लगता है कि अगर इसका part two आता है तो आप Elvis को किसके साथ देखना चाहेंगे शेनाज, ईशा या फिर उर्वशी comment में अपनी राए लिखकर ज़रूर बताएं